कि फ्रेंड्स वेलकम बैक माई यूट्यूब चैनल फ्रेंड्स से आज हम बात करेंगे बिलियम बड्स बड्स से रेलेटेट कुछ इंपोर्टेंट कोश्चन जो आज कल सीरीज चल रही है तो सबसे पहला कोश्चन है तो हैपी बैरियर इस पार्टली अ कौमेमोरीटेटेंड ऑन देट आफ जो हैपी बैरियर वो किसकी मिर्तिएव पे लिखी गई है तो फ्रेंड्स है हिस बॉर्दर जोन बड्स ऐस फ्रेंड्स कॉलरेज पेज़ फ्रेंड्स लेम नन उभ्डी तो हैं इसका जो राइट आंसर है वो जॉन पर्स पर्ता हैं, friends, shipwreck, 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 shen कि भाई की डेथ हुई थी, next question प्रइब चलते हैं, the first line of road is, oh, there is blazing in the gentle breeze, I wonder lonely as a cloud, my heart लीप नन अब दीज तो फ्रेंड्स इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ओ दियर इस ब्लेशिंग दा जेंटल ब्रीज आगे चलते हैं फ्रेंड्स दा नेम आप कोर्टेज आप माइकल इज देखिए दा लाइट स्टार दा मौर्निंग स्टार दा इवनिंग स्टार नन आप दीज तो फ्रेंड्स देखिए यह माइकल की जो कोर्टेज है उसका नाम तो होगा इबनिंग स्टार फ्रेंड्स आगे हम चलते हैं दा मून डोथ बिद डिलाइट लोक राउंड हर वें दा है बन आर वेर वेर डू दीज लाइन एपिर यह जो लाइने वह कहां है कहां दिखाई दिए तो फिर फ्रेंड्स य यह जो लाइने हैं इसका जो राइट आंसर होगा वो इमोर्ट लेटी ओड नाइस कोश्चन पर चलते हैं बट्स बट्स में संस एबाउड बर्न्स एंड चैटर चैटर टन इन दा पोएम रिसोलोशन एंड इंडिपेंडेंस माइकल टू मिल्टन नन अब दीज तो फ्रें इसलेशन एंड इंडिपेंडेंस फ्रेंड्स नेक्स्ट कोश्चन पर चलते हैं दा अल्टरनेटिव टाइटल आप दा रूट रूट जो पोएम है बिलियम बट्स बट्स की यह उसका अल्टरनेटिव टाइटल पूछ रहे हैं दा इंफिलेंस ऑफ नेचर दा अर्थ नन अब दी तो फ्रेंड्स दा इंफिलेंस आफ नेचर इसका जो है वह राइट आंसर होगा आगे चलते हैं फ्रेंड्स दस्ट थोड़ी तभी खराब है इसकी विज़े से मैं थोड़ी माफी चाहूंगा दस्ट आइज भी आर दा इमोर्टल इस्प्रेट ग्रोज लाइक हर् इसका जो राइट आंसर होगा वह हमारा होगा बी प्रिलूट बुक फ़स्ट के है लाइन इमोर्टिलिटी ओड्स वर्ट बेस्ट बर्ग बाज जन बिटीन दे यर्स 1798 एं 1808 वेन ही वास इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा अगले कोश्चन पर हम चलते हैं कीट्स कॉइंड ए फ्रेज इन लेटर आफ 27 एक्टूबर एटी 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 तू डिस्क्राइब बड्स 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 डिस्टिंक्टिप जीनियस दिस फ्रेज फ्रेंड्स यह जो फ्रेज है फ्रेंड्स आगे हम बात करते हैं फ्रेंड्स तो यह जो फ्रेज वो कहां से लिए गाया सुप्रीम इगोश्टिक सब्लाइम egoistic sublime, egoistic hero, egoistic sublime तो friends इसका जो right answer होगा John Curtis नहीं सुप्रीम supreme egoistic sublime कहा है Billion Bards Guide has written poem on birds He has written two poems of the same title on a bird named that poem तो friends to a skilar to the kukuku or to a night angle तो फ्रेंट इसका जो राइट आंसर होगा हुमारा वो होगा तुआ इसका इलार्क फ्रेंट्स नेक्स्ट कोश्टिम चलते हैं फ्रेंट इसका जो राइट आंसर है वो होगा तौर्ण यह जो लाइने हैं कहां से लीगए यह तौ सैक्सपियर तौ मिल्टन तौ बेंज जॉन्स नन अब दीज तो फ्रेंट्स का जो राइट आंसर होगा हमारा वो होगा जो लाइन तौ मिल्टन तौ मिल्टन नाट बिदाउट ओप बी शफर एंद बी मौर्ण वेर दस दिस लाइन अपेर यह लाइन कहां से पील कास्टल तौ मिल्टन डफिदिल्स नन अब दीज तौ फ्रेंट्स के जो राइट आंसर होगा वो हमारा होगा ए पील कास्टल दौ साहल वाइस लाइक अस्टर एंद तौ मिल्टन तौ फ्रेंट्स यहां जो हमारा राइट अंसर होगा वो होगा ब्रेंट्स चाल्ड फ्रेंट्स तौ में चलते हैं चलते हैं तौ काल्स में से नन फिर्ण जोन क्रू रेंसम, सेंप्सन, कम्टन रिकेट्स, नन अब दीज, तो जेसी क्रेंसम होगा, फ्रेंट्स, दा प्रिलूड इस इन, 14 बुक्स, 18 बुक्स, 20 बुक्स, नन अब दीज, फ्रेंट्स, जब ये प्रिलूड लिखी गी तो ये 12 बुक्स में थी, लेकिन बाद में ये 14 बुक्स में कर दीज, फ्रेंट्स, इसका जो राइट आंसर होगा, वो होगा, फ्रेंट्स, कई बुक्स का सार लेकर हमें ये इस इन, आपसे हमारा रिक्वेस्ट है, कि हमारे इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में सेयर करें, जैसे अच्छी तयारी आप लोगों की हो सके, और बेल एकन प्रेस कर लें, जिससे नोटिपिकेशन आपको मिलत है, और हमारे इस कंटेंट्स को आप दो बार ये तीन बार आप पढ़ लेंगे, तो आसानी से याद हो जाएगा, थैक्स फर वाचिए.